हेलो, नमस्ते, सलाम, राधे राधे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक बार मेरे चैनल में। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Instagram पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा एक दूसरा चैनल है 555 divinetarot, उसके ऊपर सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी मैं लाइव करूंगा आपको फ्री रीडिंग आपके लिए किया जाएगा, आपके सवालों के आपको जवाब फ्री में मिलेंगे, तो प्लीज़ वहां पर सब्सक्राइब कीजिए। तो आज इस tarot कार्ड के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपके रिश्ते में क्या बदलाव आ रहा है। आपके रिश्ते में यानी कि आप और आपके पार्टनर, जो पार्टनर अभी हो सकता है कि आपसे अलग हुए हैं या फिर आप शादीशुदा है लेकिन मैरिड लाइफ में खुश नहीं है, आपको डाउट है कि कोई third party है आप दोनों के बीच, चाहे सिंगल है मैरिड है, दोनों के लिए रीडिंग है, मेल फीमेल आपके पार्टनर हो सकते हैं, दोनों के लिए रीडिंग है। टाइमलेस रीडिंग है, इसका मतलब जब भी वीडियो आप देखेंगे आपकी सिचुएशन के साथ मैच करेगा। आज देखिए, कल देखिए, एक हफ्ते के बाद या एक साल के बाद भी देखेंगे तब भी एनर्जी रेजोनेट होती है। साथ ही साथ सभी राशि वाले देख सकते हैं, सभी राशि वालों के लिए रीडिंग है क्योंकि एनर्जी बेस्ड है तो राशि इंपॉर्टेंट नहीं होती है। लेकिन आपकी अगर आप गहराई से इस रीडिंग को देखेंगे, कनेक्ट हो पाएंगे यूनिवर्स और रीडिंग के साथ, तो आपकी राशि इसमें जरूर आएगी, आपका सिचुएशन भी सेम टू सेम यहाँ पर आएगा। हम tarot card reading में इस चैनल पर यही कोशिश करते हैं ना कि आपके पार्टनर के एनर्जी के साथ एक्यूरेट आपको गाइड करें और उनकी एनर्जी के साथ हम कनेक्ट कर सके ताकि आपको गाइडेंस मिले। तो यहाँ पर बहुत से लोग मुझे कमेंट करके बताते हैं ना कि एग्जैक्ट ये सिचुएशन मेरे साथ हो रही है। जब भी वो Personal reading लेते हैं तो भी मुझे कमेंट करते हैं, बताते हैं कि thank you so much, जो भी रेमेडी आपने बताई है वो कहीं ना कहीं उनको फायदा कर गई, उनके पार्टनर आ गए, रियूनियन हो गया। ऐसे बहुत से लोगों के कॉल मैसेजेस भी आते हैं और बहुत से लोग मुझे यहाँ पर भी यूट्यूब पर कमेंट करके बताते हैं कमेंट सेक्शन में कि उनकी सिचुएशन के साथ रेजोनेट होता है। तो चलिए पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं और जानते हैं आपके पार्टनर आज क्या है उनकी सिचुएशन। एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, आर्कएंजल माइकल, आर्कएंजल राफेल मुझे गाइड करें, आर्कएंजल गैब्रियल मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स और डिवाइन यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें। जितने भी लोग इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन, उनके पार्टनर की current feelings में आज क्या है या फिर उनके पार्टनर के स्वभाव में क्या बदलाव आया है। एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें। एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे हेल्प करें। तो यहाँ पर हम कुछ कार्ड्स लेंगे और देखेंगे आपके लिए क्या एनर्जी आ रही है और फिर दूसरे डेक से भी कोशिश करेंगे जानने की।
लड़ाई हुई है आप दोनों के बीच और कहीं ना कहीं अभी बहुत ज़्यादा परेशान मुझे दिखाई देते हैं आपके पार्टनर। हंड्रेड परसेंट लड़ाई हुई है, नोक-झोंक हुई है और हर रिश्ते में होता ही है, आ, कुछ ना कुछ झगड़ा होता है छोटी मोटी बात पर। आपको लगता है ना, क्योंकि आप पजेसिव हो जाते हैं उस पर्सन से, आप पजेसिव होते हैं, आपको लगता है कि वो पर्सन सिर्फ आपके हैं और आपसे ही प्यार करना चाहिए या फिर आपके बारे में ही सोचना चाहिए और किसी के बारे में उनको नहीं सोचना चाहिए। तो ऐसा ही मुझे लगता है यहाँ पर, आ, क्योंकि दो कार्ड्स यहाँ पर जो आए हैं, फाइव ऑफ सोर्ड्स और फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, जहां पर पर्सन के साथ आपकी बहस हुई है, ऐसा मुझे लगता है। मतलब आप कुछ अपनी बात रखना चाहते थे और कहीं ना कहीं उस वक्त ये पर्सन ने इग्नोर किया है, ऐसा ही मुझे फील होता है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है ना कि आप में ईगो है या फिर आपके पार्टनर में ईगो है। अभी ईगो का मतलब भी मैं आपको बताता हूँ। आपका सूर्य प्लैनेट बहुत स्ट्रांग होता है, वहां पर क्या होता है, आपको लगता है ना कि हर कोई आपकी बात माने, भले वो गलत है सही है, आपको लगता है कि मेरी बात सही है और वो माननी पड़ेगी, ऐसा स्वभाव बन जाता है, उसे कहते हैं हम ईगो एटीट्यूड। तो ये कोई बहुत बड़ा पाप नहीं है, लेकिन प्लैनेटरी इफेक्ट है, उस प्लैनेट का इफेक्ट है। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है जैसे कि एक दूसरे को नहीं समझते आप, या फिर हर बार आप कुछ अच्छा करने जाते हैं और गलत हो जाता है, या फिर आपके पार्टनर आपको गलत ही समझते हैं। यहाँ पर मुझे ये भी लगता है जैसे कि आ, ऐसे आप बाहर घूमने जाते हैं या फिर बात करते हैं, चैटिंग करते हैं और अचानक झगड़ा दोनों के बीच शुरू हो जाता है, पता नहीं क्या हो जाता है और आपको भी लगता है कि ये क्या है, मतलब अभी तो अच्छी तरह से बात कर रहा था या कर रही थी, अचानक इसको क्या झटके आ जाते हैं कि मेरे साथ हमेशा झगड़ा करते हैं मेरे पार्टनर। ऐसी आपकी सोच यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। यहाँ पर आपकी जिद भी मुझे दिखाई देती है या फिर आपके पार्टनर की जिद, जहां पर वो आपको पाना चाहते हैं, मतलब आ, कुछ भी करने के लिए तैयार है सिर्फ आपके साथ रिश्ता जोड़ने के लिए। सिर्फ रिश्ता जोड़ने के लिए मतलब ये नहीं कि सिर्फ रिश्ता, लेकिन प्यार है, मोहब्बत है, और वो आपको खोने से डरते हैं, ये भी यहाँ पर लगता है। तो अगर इनकी फैमिली नहीं मान रही है ना, तो फैमिली के साथ लड़ाई करने के लिए तैयार है आपके पार्टनर, या ऑलरेडी इन्होंने बात की है अपने फैमिली से कि वो आपके साथ शादी करना चाहते हैं और आप भले सिंगल हैं, आप डिवोर्सी हैं, या फिर आपका पहला ब्रेकअप हो चुका है, तो ये सारी बातें उन्होंने अपने फैमिली को बताई है। तो कहीं ना कहीं ना ये फैमिली सब बातें आपके बारे में जानती है कि आप अदर कास्ट से बिलोंग करती हैं, आप एज में उनसे बड़े हैं, ये भी सब जानते हैं। तो कहीं ना कहीं फैमिली ना मान नहीं रही है इस रिश्ते को और उसकी वजह से इनका झगड़ा हुआ है फैमिली के साथ, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन ना जिद्दी टाइप के हैं थोड़े से, और अगर फैमिली नहीं मान रही है तो फैमिली को मनाएंगे। अगर आप उनका रिश्ता उनको रिजेक्ट करते हैं या ठुकराते हैं तो ये ऐसी हरकतें करेंगे जहां पर आप उनको हाँ कहें, मतलब इतनी आसानी से हार मानने वाले इंसान नहीं है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि रिलेशनशिप बहुत अच्छा है क्योंकि पर्सन ना पजेसिव है और थोड़ा सा पजेसिवनेस होना चाहिए, मतलब तुम मेरे हो, ऐसी जो जिद होती है ना वो ही आगे प्यार में बहुत फायदा करती है। क्योंकि ये पर्सन ना ऐसे लोग प्रोटेक्टिव होते हैं, मतलब पार्टनर का हर तरीके से ख्याल रखने वाले होते हैं। तो यहाँ पर थोड़े से गुस्से वाले हो सकते हैं, थोड़े से एग्रेसिव नेचर के हो सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं और इनकी मूड स्विंग्स भी रहेंगे। मतलब अभी अच्छे बात कर रहे हैं तो कल आपको पता नहीं होगा कि कल कैसा इनका बर्ताव रहेगा, ऐसे इस टाइप के ये पर्सन हो सकते हैं आपके पार्टनर। तो अभी मुझे यहाँ पर एक तो आपके साथ झगड़ा दिखाई देता है या फिर फैमिली के साथ इनका झगड़ा हुआ है, अपनी बात रखने की कोशिश कर रहे हैं, आपको किसी भी हाल में आपके साथ रीयूनियन करना चाहते हैं, वापस आना चाहते हैं, आपके दिल में जगह बनाना चाहते हैं और इनके जिंदगी में टेंशन भी चल रहा है कि कहीं ना कहीं आप इग्नोर कर रहे हो या फिर आपके साथ वो रिश्ता कायम नहीं कर सकते, इस बात का टेंशन है। आ, इस बात का भी टेंशन है कि उनकी फैमिली नहीं मान रहे इसलिए दोनों अलग-अलग हैं, दोनों आ, एक नहीं हो सकते, ये इस बात का टेंशन है। अगर आप डिवोर्सी हैं तो और ज़्यादा टेंशन है कि आ, मेरी फैमिली कैसी मानेगी, ऐसी कुछ ख्याल यहाँ पर, ऐसी कुछ चीज़ें इस पर्सन के माइंड में इनको बहुत ही ज़्यादा परेशान करती हुई मुझे नजर आती है। फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी और फाइव ऑफ सोर्ड्स, तो यहाँ पर एरीज, लियो, साजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि के पर्सन आप या आपके पार्टनर, या फिर यहाँ पर आया है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि या कुंभ राशि के पर्सन आप या आपके पार्टनर, जहां पर रिश्ता तो दोनों भी जोड़ना चाहते हैं लेकिन परेशानियां मुझे दिखाई देती हैं। आगे इस कार्ड्स में आंसर आपका है ना कि क्या आपका सच में रिश्ता जुड़ेगा, क्या सच में आप और आपके पार्टनर एक हो जाएंगे, क्या इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट करेगी, ये सब आंसर्स यहाँ पर है। तो यहाँ पर ना ये पर्सन जैसे कि देखिए यहाँ पर फोर ऑफ सोर्ड्स एनर्जी यहाँ पर आई है, फाइव ऑफ सोर्ड्स। तो यहाँ पर क्या है ना, इस पर्सन का बहुत ज्यादा टेंशन था कि ये रिश्ता कैसे जुड़ेगा, मेरी फैमिली कैसे मानेगी, या फिर आप दोनों में झगड़ा हुआ है तो आपको कैसे मनाना है, या फिर हो आ, कहीं ना कहीं इस पर्सन के बर्ताव की वजह से आपका दिल टूटा था, तो कहीं ना कहीं उस बात का भी टेंशन इस पर्सन को मुझे दिखाई देता है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन पूरी तरीके से टूटे हुए दिखाई देते हैं और कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर घुट घुट के जी रहे थे, लेकिन ये अपनी खुशी चाहते, इसलिए सोच विचार करके ये पर्सन ने अपनी बात रखी है कि वो क्या चाहते हैं, किसके साथ शादी करना चाहते हैं, किसको अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हैं। वो अपने फैमिली को इस पर्सन ने बताने की कोशिश की है जहां पर उनके झगड़े हुए हैं, क्योंकि ये आपको खोने से डरते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो कार्ड आया है नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है और टेन ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना जैसे कि अ, आप दोनों में अगर झगड़ा हुआ है तो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपसे दूर रहकर बहुत ज़्यादा रोते हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल है, कहीं ना कहीं आप आपके साथ रीयूनियन करना चाहते हैं। आपकी भी एनर्जी हो सकती है कि आप भी अपने पार्टनर के साथ रीयूनियन करना चाहते हैं। यहाँ पर इनकी एनर्जी बहुत लो है, जहाँ पर ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन जब तक आपसे नहीं मिलेंगे तब तक ये दुखी ही रहेंगे, परेशान रहेंगे। तो कहीं ना कहीं अभी बोझ इनके ऊपर इतना बढ़ गया है ना कि ज़्यादा सहन नहीं कर सकते। तो कहीं ना कहीं इनको अपने प्यार के ऊपर, प्यार के ऊपर विश्वास है, अपने ऊपर विश्वास है, आपके ऊपर भी विश्वास है कि हम दोनों मिलकर इस जीवन के सफर में आगे बढ़ेंगे। अभी हमारे जीवन में परेशानी है ऐसा ये सोच रहे हैं, अभी हमारे जीवन में परेशानियां हैं, लेकिन एक अच्छा वक्त आएगा और वो मेहनत करते जा रहे हैं, मतलब अपनी तरीके से कोशिश करते जा रहे हैं। कहीं ना कहीं ना सब कुछ खत्म करके जो भी बर्डन्स हैं, हो सकता है ना ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स हैं इस पर्सन की जिंदगी में जो शायद आपके साथ उन्होंने नहीं शेयर किया है। ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो सकती है, जिम्मेदारियां हैं इस पर्सन के ऊपर बहुत सारी, ये स्ट्रगल कर रहे हैं और इनके कंधों के ऊपर ना बहुत बोझ है। फैमिली का हो सकता है, या फिर इन्होंने आ, नया घर बनवाया है तो उसका कर्जा हो सकता है। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बर्डन है इस पर्सन के ऊपर और वो ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और मेहनत करते करते हो सकता है कि आपके लिए वक्त इनके पास ना हो या फिर आपको सही टाइम नहीं दे पा रहे, आजकल बहुत बिजी रहते हैं। तो ऐसे में आप में दूरियां आई है, क्योंकि किसी भी रिश्ते में जब आप वक्त नहीं देते ना तो दूरियां आ ही जाती हैं। तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि आप अकेले हैं और बहुत मायूस हैं, बहुत सैड हैं कि मेरे पर्सन मेरे को नहीं अभी आ, जैसे कि भाव नहीं देते आप कह सकते हैं, या नहीं पूछताछ करते मेरे बारे में कि मैं कैसा हूँ या कैसी हूँ, या मेरी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, कुछ भी बात नहीं हो रही आजकल। तो ये बात कहीं ना कहीं आपको खटकती है कि ये इंसान ऐसे कैसे बदल सकते हैं, जो इंसान ने मेरे से इतने वादे किए थे कि दोनों आगे ज़िंदगी, आगे फ्यूचर देखना है, आगे बढ़ेंगे दोनों एक साथ, कभी मेरा हाथ नहीं छोड़ेंगे, तो अभी ये क्यों मेरे से दूर क्यों है, ऐसी आपकी परेशानी मुझे दिखाई देती है। मतलब आप उनके बिना नहीं रह सकते और जैसे दिन बढ़ते हैं, जैसे महीने बढ़ते हैं, तो आपका कहीं ना कहीं इंतजार भी बढ़ता है और वो फ्रस्ट्रेशन बहुत ज्यादा है। आजकल आपका स्वभाव ऐसा हो सकता है, चिड़चिड़ा होता है, मतलब इनका आपके पार्टनर का गुस्सा ना आप घर के लोगों के ऊपर, दोस्तों के ऊपर या जहां पर भी काम करते हैं वो लोगों के ऊपर आप उतारते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर फील होता है। तो चिड़चिड़ा स्वभाव है और चिड़चिड़ा स्वभाव आपको नहीं रखना है, आपको पॉजिटिव रहना है ये सोचकर कि आज नहीं तो कल ये पर्सन आपकी तरफ आएंगे, क्योंकि आगे जो कार्ड्स आए हैं ना वो बहुत ही पॉजिटिव है। यहाँ पर आया है एस ऑफ सोर्ड्स, जहाँ पर एक नई शुरुआत ये पर्सन जरूर आपके साथ करना चाहते हैं, इनके दिल में वही है और कहीं ना कहीं ये शादी तक लेकर जाएंगे रिश्ता, क्योंकि एम्प्रेस का कार्ड है। तो ये आपको डिच नहीं करेंगे, आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। भले अभी दूरियां हैं, अभी ये नाराज हैं, आपके मैसेजेस का रिप्लाई नहीं करते, तो आगे फ्यूचर एनर्जी मुझे यही दिखा रही है जैसे कि तीन महीने के अंदर ये पर्सन खुद आपको प्रपोज करेंगे और अचानक कहेंगे कि चलो शादी करते हैं, और आप भी सोच में पड़ेंगे कि ये इस पर्सन को अचानक ऐसा बदलाव क्यों आया, क्योंकि अभी तक तो ये पर्सन बात ही नहीं कर रहे थे, तो अचानक क्यों हो गया। तो ये उनकी एनर्जी है। आप समझने की कोशिश कीजिए, इंसान की एनर्जी जैसे बदलती है ना, जैसी उसकी सोच होती है वैसा उसका बर्ताव होता है। तो यहाँ पर अभी हो सकता है कि बहुत नेगेटिव है या बहुत ज्यादा परेशान है, तो आपके बारे में नहीं सोच रहे, लेकिन इन्होंने अपने दिल से उतार कर आपको नहीं फेंका है, इनके दिल में आप ही हो, वो जगह और कोई नहीं ले सकता, यहीं पर ऐसा ही मुझे यहाँ पर उनकी एनर्जी लगती है। तो शादी तो जरूर होगी, क्योंकि एम्प्रेस का कार्ड है, तो एम्प्रेस का कार्ड ये कहता है जहां पर ग्रोथ है, सक्सेस है, साथ ही साथ ये पर्सन आपको बहुत ही खूबसूरत मानते हैं, खूबसूरत देखते हैं या फिर हैंडसम देखते हैं। तो इनके लिए ना सबसे खूबसूरत इस दुनिया में आप हो, आपके जैसा और कोई नहीं, और सच में ये आपकी तरफ आकर्षित भी है और मोहब्बत भी करते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड ये कहता है कि एक अच्छा वक्त आ रहा है, वीनस आपका कहीं ना कहीं बैलेंस में आ रहा है, यहाँ पर गुरु का कार्ड है, जुपिटर का कार्ड है, तो अच्छा वक्त तीन महीने तक अभी से तीन महीने के अंदर शुरू हो रहा है और कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप को स्ट्रॉन्ग करेगा। आपका रिश्ता अगर टूटा है या फिर आप सोच रहे हैं कि टूट ही गया, क्योंकि पर्सन का बर्ताव देखकर आप ये सोचते हैं कि अभी तो हमारा रिश्ता टूट ही गया, लेकिन ऐसा नहीं होगा। एक अचानक ट्विस्ट आएगा, अचानक बदलाव आएगा आपके जिंदगी में, जहां पर आप भी हैरान रहेंगे कि ये कैसे हो गया। तो ऐसा कुछ वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है जो कि बहुत ही अच्छा है, क्योंकि येलो कलर का कार्ड है तो बहुत ही पॉजिटिव है कार्ड, जहां पर फ्यूचर आपका मुझे बहुत ही ब्राइट दिखाई देता है या सारे सपने आपके सच होते हुए मुझे नजर आते हैं। ये आपके डिवाइन कनेक्शन हो सकते हैं, सोलमेट कनेक्शन हो सकते हैं, और ये आपके डेस्टाइंड पार्टनर भी है। तकदीर में भगवान ने ऑलरेडी इस पर्सन को आपके लिखा है और जो आपके तकदीर में है ना उसे कोई साफ नहीं कर सकता, डिलीट नहीं कर सकता, वो आपको आज नहीं तो कल तो मिलेगा ही मिलेगा।
तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है इस पर्सन का साथ जीवन भर तो आपको मिलने वाला है, लेकिन इंतजार आपने बहुत ज्यादा किया है तो आपको तकलीफ होती है। यहाँ पर मुझे आपका इंतजार दिखाई देता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो सिक्स ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी, तो ये यहाँ पर ऐसा लगाता दिखाता है कार्ड जैसे कि बहुत ज्यादा अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में अब अभी शुरू होने वाला है, क्योंकि ये भी तीन नंबर का कार्ड है और ये भी तीन नंबर का कार्ड है। तो तीन हफ्ते में, तीन महीने में बहुत ही बड़ा मेजर बदलाव आपकी जिंदगी में आएगा। साथ ही साथ आ, यूनिवर्स आपको ये कहना चाहते हैं ना कि ये पर्सन आपसे ही कमिटेड है। भले ये पर्सन ने आपको बताया नहीं बताया आ, या फिर आपको नहीं लगा कि ये पर्सन बहुत ज्यादा सीरियस है आपके बारे में, लेकिन ये कार्ड यही कहता है कि दिल से ना ये पर्सन ने आपको अपना लाइफ पार्टनर मान लिया है, तो किसी भी हाल में उनका फैसला नहीं बदलेगा। अब ये थोड़े से जैसे कि अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं या फिर आप दोनों के बारे में सोच विचार कर रहे हैं कि फ्यूचर कैसा रहेगा, आगे कैसे बढ़ना है इस रिश्ते में, कैसा बेहतर बनाना है इस रिश्ते को, इस बारे में सोच विचार करते हुए मुझे नजर आता है। साथ ही साथ आपकी तरफ आना चाहते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप मुझे दिखाई देता है, जैसे कि अभी ये पर्सन, एक तो आप एक ही सिटी में रहते हैं लेकिन अभी ये पर्सन किसी भी वजह से दूसरी जगह पर है आ, या फिर ट्रैवल करके आपकी तरफ आते हुए मुझे नजर आता है। तो ये पर्सन ना बहुत कुछ ज्यादा ही सोच रहे हैं आपके बारे में या इस रिश्ते को आगे लेकर जाना चाहते हैं, उसको लेकर ये बहुत ज्यादा सीरियस है। अकेले रहकर बहुत ज्यादा सोचते हैं, इनको भी टेंशन है। अगर आप सोच रहे हैं कि ये पर्सन खुश है तो खुश नहीं है, इनके ऊपर बहुत ज्यादा टेंशन मुझे दिखाई देता है। नेक्स्ट है सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, जहां पर ऐसा लगता है कि सभी बुरा वक्त खत्म होकर एक नया वक्त शुरू होगा और साथ ही साथ ये पर्सन आपको लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं। एक बहुत बड़ा मेजर बदलाव, जैसे मैंने कहा कि बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है, जहां पर आप सोचेंगे कि ना जैसे कि वक्त जो है कब खत्म होगा, ये दूरियां कब खत्म होंगी, no contact सिचुएशन कब खत्म होगा, हमारे रिश्ते को किसकी नजर लग गई, ये सब सवालों के जवाब अभी आपको मिलेंगे। और कहीं ना कहीं सिक्स नंबर का कार्ड यही कहता है जैसे कि जो भी प्रॉब्लम्स आपके हैं, जो आपने नहीं सोचे थे कि ये रिश्ते में इतने प्रॉब्लम्स रहेंगे, इतनी परेशानी रहेंगी, इसके बारे में नहीं सोचा था जब आपने इस रिलेशनशिप में कदम रखा था या इस रिश्ते की शुरुआत हुई थी। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है ना कि आप सबसे दूर जाना चाहते हैं, मतलब आपको वो दुख सहन नहीं होता है जो इस पर्सन से no contact सिचुएशन है ना, आपको रह रहकर लगता है ना कि कहीं दूर जाए, मतलब उनकी याद जहां पर नहीं आएगी वहां पर आप जाना चाहते, सबसे दूर जाना चाहते। लेकिन आपको यूनिवर्स और एंजल्स की तरफ से ये मैसेज है कि थोड़ा रुक जाइए, क्योंकि बहुत ही अच्छा वक्त आ रहा है जहां पर पर्सन ही आपको लेकर जाएंगे। ये शादी को भी रिप्रेजेंट करता है, जहां पर ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन आपको लेकर जा रहे हैं अपने घर या फिर उनके साथ आप कहीं दूसरी जगह पर रहने जा सकते हैं, ऐसा कुछ प्लान बना है। अगर फैमिली नहीं मान रही इस रिश्ते को तो ये आपको लेकर कहीं और जगह पर जगह पर सेटल हो सकते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर लगता है। तो पॉजिटिव कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, साथ ही साथ यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस की राशि आई हुई है। तो दूसरे डेक से भी हम चेकआउट करने की कोशिश करेंगे कुछ कार्ड्स लेकर, और लास्ट में हम एंजल्स गाइडेंस भी देखेंगे कि एंजल्स आपको क्या कहना चाहते हैं। इस डेक से भी देखेंगे हम, कुछ कार्ड्स क्लैरिफाई करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं फाइव ऑफ वॉन्ड्स और फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्यों आई है। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, आर्कएंजल माइकल मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं फाइव ऑफ सोर्ड्स और फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्यों आई है। तो यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, मतलब वही कि आपके साथ रियूनियन चाहते हैं, आपके साथ खुशी जुड़ी है इस पर्सन की। तो यहाँ पर वो झगड़ा कर सकते हैं अपने फैमिली से, या फिर उनको मना सकते हैं, या फिर आपकी फैमिली नहीं मान रही है तो उनको भी वो आ, मना सकते हैं। कहीं ना कहीं वो आपके बिना नहीं रह सकते। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि उनकी खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है, तो वो कभी सोच भी नहीं सकते ना कि आपको भूल कर या फिर आपको डिच करके या फिर आपके साथ ब्रेकअप करके चीट करके आगे बढ़े। ये इस फितरत इस इंसान की मुझे नहीं दिखाई देती है। तो कहीं ना कहीं इनकी खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है। और queen of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि के पर्सन, जहां पर सभी खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है या फिर सारे सपने आपके वो पूरा करना चाहते हैं और सही वक्त आने का इंतजार भी करते हुए मुझे नजर आते हैं पर्सन। तो ये पॉजिटिव कार्ड है, आपको जरूर क्लेम करना चाहिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी, जो कि तेरह नंबर का कार्ड है। नेक्स्ट यहाँ पर आए हैं नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी। तो जरूर ये आपको सरप्राइज देना चाहते हैं और ऐसी खुशी देना चाहते हैं जिस खुशी का आपने इंतजार किया है। कहीं ना कहीं आपको लेकर दूर जाना चाहते हैं। ट्रैवल की एनर्जी भी यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। साथ ही साथ आपकी हर ख्वाहिश पूरी करना चाहते हैं, हर विश आपकी पूरी करना चाहते हैं, क्योंकि ये सच में आपसे प्यार करते हैं और कहीं ना कहीं इनका कनेक्शन भी मुझे स्ट्रांग दिखाई देता है, जो कि आसानी से नहीं टूटेगा। ना ही पर्सन आपको, जैसे कि आप सोच रहे हैं ना कि ये धोखेबाज है, इतने दिन हो गए पर्सन की तरफ से कॉल नहीं, मैसेज नहीं, मेरे को इग्नोर कर रहे हैं, तो धोखा ही दिया होगा, किसी और के साथ गए होंगे, तो ऐसी बात नहीं है। सितंबर में जैसे कि एक बहुत ही अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आता हुआ मुझे नजर आता है। नौ नंबर का कार्ड है, कप्स की एनर्जी है, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि।
नेक्स्ट यहाँ पर आए टेन ऑफ कप्स की एनर्जी, जो कि बहुत ही पॉजिटिव है। मतलब ये पर्सन का सपना है आपके साथ शादी हो, आपके साथ बच्चे हो, या फिर अगर आप डिवोर्सी हैं, आपके बच्चे हैं, तो उनके साथ आपको एक्सेप्ट करने का। अगर इनकी फैमिली भी नहीं मानती है तो फैमिली को समझा कर ये आपको एक्सेप्ट करने वाले हैं। इन्होंने दिल से तो आपको अपना माना है, सिर्फ रिश्ता लीगली इनको जैसे कि बनाना है, यानी कि कोर्ट मैरिज या शादी करनी है, तब तक लीगली आप पति पत्नी या हस्बैंड वाइफ नहीं हो सकते, लाइफ पार्टनर नहीं हो सकते। तो कहीं ना कहीं मुझे यही एनर्जी दिखाई देते हैं कि दिल से इन्होंने आपको अपना माना है, लेकिन लीगली भी आपको अपनाना चाहते हैं। तो ये कहीं ना कहीं अक्टूबर महीने तक हो सकता है, साथ ही साथ दस महीने के अंदर भी हो सकता है आपका सपना पूरा, ऐसा मुझे लगता है। अगर ये पर्सन ने डिवोर्स के लिए फाइल किया है तो इनको इनको डिवोर्स मिलेगा और ये नई शुरुआत आपके साथ करना चाहते हैं, ऐसा मुझे लगता है। तो कहीं ना कहीं इस पर्सन की खुशियां आपके साथ जुड़ी हुई है, पर्सन के सपने भी आपके साथ ही जुड़े जुड़े हुए हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप नहीं हैं इनकी ज़िंदगी में तो इनके भी सपने तो अधूरे ही रह जाएंगे। इसके लिए ये पर्सन ना जल्द से आपके साथ रियूनियन करना चाहते हैं और सोच समझ कर इन्होंने डिसीजन लिया है। हो सके तो ये किसी भी हद तक जा सकते हैं आपसे रिश्ता जोड़ने के लिए, ऐसा मुझे नजर आता है। तो जैसा आपका दिल टूटा है ना, तो इनका भी दिल टूटा हुआ है। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, तो कहीं ना कहीं ये एक कार्ड मुझे यही कहता है, जैसे कि आप मैरिड पर्सन से प्यार करते हैं, उनकी ऑलरेडी शादी है और डिवोर्स होने वाला है, तो कहीं ना कहीं वो पर्सन को आपने कहा होगा कि जब तक डिवोर्स नहीं होता तब तक मुझसे मत मिलो, मुझसे रिश्ता नहीं रख सकते। तो ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है, जैसे कि मैरिड पर्सन है और आपसे प्यार करते हैं, या फिर मैरिड पर्सन के साथ रिश्ता रखना चाहते हैं आप, ऐसे भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। तो कहीं ना कहीं ना यहाँ पर तीन लोग इन्वॉल्व हैं इस कार्ड के थ्रू मुझे दिखाई देता है कि आप दोनों में third party है या third party को आप निकालना चाहते हैं, जैसे कि डिवोर्स देना चाहते हैं आप या फिर आपके पार्टनर, ऐसा मुझे लगता है, और फिर आप दोनों एक होना चाहते हैं, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर आई हुई है, क्योंकि थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, तो तीन लोगों की एनर्जी यहाँ पर आ रही है। तो हो सकता है कि आप एक मैरिड पर्सन से प्यार करते हैं और उनको अपनाना चाहते हैं, लेकिन उनकी शादीशुदा जिंदगी तोड़कर उनको नहीं अपनाना चाहते हैं, लेकिन अगर वो अपनी मर्जी से आपको अपनाते हैं तभी आप आगे बढ़ने वाले हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर नजर आता है। इसका मतलब यही है कि अगर वो डिवोर्स लेकर आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं तो आप हमेशा के लिए रेडी हैं ऐसा करने के लिए, लेकिन अगर वो शादीशुदा है और आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं तो वो आपको मंजूर नहीं है। मतलब आप अगर चाहते हैं, आप ऐसा सोचते हैं कि अगर ये पर्सन मेरे हैं तो पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट मेरे होने चाहिए, ऐसे नहीं कि वो शादीशुदा है वहां पर और यहाँ पर भी रिश्ता रखना चाहते हैं दोनों तरफ से, तो उस टाइप के पर्सन आप नहीं हो और आपको ये कभी भी मंजूर नहीं होगा।
नेक्स्ट यहाँ पर एम्प्रेस का कार्ड दो बार आया है, तो बहुत ही अच्छा वक्त तीन महीने के अंदर आपकी जिंदगी में आएगा, जो आज से लेकर तीन महीने के अंदर आ, बहुत बड़ा बदलाव आ सकता है, या तीन हफ्ते में कहीं ना कहीं इस पर्सन के साथ आपकी शादी होने वाली है। अगर आप दोनों सिंगल हैं और आप में कुछ भी डिफरेंस हो, age difference, caste difference, religion अलग है, या फिर एज जैसे कि एक दूसरे से रिलीजन में अलग है, लॉन्ग डिस्टेंस है, कुछ भी हो, लेकिन शादी तो उसी पर्सन की होगी। इसलिए तो इस पर्सन के साथ आपका अट्रैक्शन है, इस पर्सन को आप नहीं भुला पा रहे, ऐसा मुझे फील होता है। तो कहीं ना कहीं मुझे यही लगता है जैसे कि आ, इस पर्सन के साथ ही आपकी खुशियां जुड़ी हुई हैं और इसे खोना नहीं चाहते, इसी पर्सन के साथ आपकी शादी भी होगी, ऐसा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर फील होता है। तो ये पॉजिटिव कार्ड है क्योंकि दो बार एम्प्रेस यही कहना चाहता है। एम्प्रेस कार्ड जब आता है ना तो ये प्रेगनेंसी को दर्शाता है, साथ ही साथ शादी को दर्शाता है, एक नया रिलेशनशिप को दर्शाता है, कमिटमेंट कमिटमेंट भी इसमें दिखाई देता है। तो कहीं ना कहीं ये सारे सपने आपके सच होते हुए मुझे नजर आता है। तो पूरी तरीके से ये पर्सन आपके साथ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं और ये पॉजिटिव कार्ड्स यहाँ पर बहुत सारे आए हुए हैं। आज यहाँ पर सभी बारह राशियां आई है। साथ ही साथ जो लकी नंबर आपके लिए है वो है थ्री थ्री, आपको दो बार आए हैं जो क्लेम करना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर एक नंबर का कार्ड भी पॉजिटिव है, नौ नंबर का कार्ड बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, छह नंबर का कार्ड और दस नंबर का कार्ड जो कि कंप्लीशन को दर्शाता है। यानी इस पर्सन ना आ, जब तक आपके साथ रियूनियन नहीं करते तब तक अधूरे हैं, अकेलापन है। तो कहीं ना कहीं जल्द से जल्द ये पर्सन आपकी तरफ आने की कोशिश करते हैं। तो आज के रीडिंग में इतना ही। अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो मुझे whatsapp पर मैसेज कर सकते हैं। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.